दो एक रागनी राजा मोर्धच के टिस्चे की उस समय की बात इस समय राजा मोर्धच अपने बेटे धीर धट को चीरने के लिए बढ़ी के यहां से आरा लेने के लिए जाते हैं तो बड़ी तो घर मिलते नहीं लेकिन उनकी घर वाली बाढ़न घर मिलती है तो राजा मोर्धच बाढ़न से इस बात के द्वारच जा कहने लगे और क्या सवाल जवाब होते हैं आँ और पैना साया रादे बेटी और नू बोला रावे लाड में मेरा धीर धजची ला जागा कहीं रुकना जाए हाड में रुकना जाए हाड में और पैना साया रादे बेटी नू बोला रावे लाड में मेरा धीर धजची ला जागा कहीं रुकना जाए हाड में रुकना जाए हाड में मेरा कहना अना बेटी में कार निकलना चाहिए राजा के संग रया का गहरा प्यार निकलना चाहिए एक एक मिनट हो ये भारी ना उतार निकलना चाहिए सर के उपर धरते ही आरा पार निकलना चाहिए हटी पचली सब कड़ जा फिर कुछ ना बचे बाड में मेरा देर धच चेर आ जाका कहीं रुक ना जाए हाड में में रुक ना जाए हाड में बड़े यंगी हवन तप दान करे मन जब बेटा पाया था वो त्रस्ते अक कराय मन अड़े सड़ती रत नहाया था अड़े सड़ती रत नहाया था वैद डग टर पास रहे इस धाल मन चाहाया था उस मा की तो ही मत एक जो पेट पाल जाया था मा बेटे ने धर में किखा तर चीरन लगी खाल में मेरा धीर धच तीर आजा का कहीं रुक ना जाए हाड में रुक ना जाए हाड में देर नहीं करनी होगी आरा जल्दी देना होगा इतना ही एहसान भा तेरा जो बेटी पेना होगा बेटी पेना होगा मेरी राय के मा भिक कर दीजे तेरा जो कुछ कहना होगा कुछी अच करके चलें दुनिया से यहां किसका रहना होगा किसका रहना होगा नस्पे जोर जमाया जासे अपनी आडगाण में मेरा तेर धच तेरा जाक कहीं रुकना जाए हाड में रुकना जाए हाड में बेटे के मरने से आज मेरा उचड मेला होगा दरवारों में मेरी जान का घना जह मेला होगा घना जह मेला होगा एशा दानी कोई मत बनियों जहां बेटा या चेला होगा सारे दुख मिट गे जिस दिन को कोरी का चेला होगा पीरू कह साड की विगडी सुद्र फिर साड में मेरा धीर धच तीरा जागा कहीं रुकना जाए हाड में पेना साया राते बेटी न्यूं बोला रावे लाट में मेरा धीर धच तीरा जागा कहीं रुकना जाए हाड में रुकना जाए हाड में झाल झाल